हेलो एवरीवन, मैं अनीता ठाकुर और आज का टॉपिक लेके आई हूँ मैं consequences of shock therapy. Okay, so आप लोगों को मैंने Shock Therapy के बारे में बताया था कि Shock Therapy का मतलब क्या है कि ट्रांजिशन, चेंज या कन्वर्ट होना फ्रॉम सोशलिस्ट सोशलिस्ट सिस्टम टू किसमें, कैपिटल सिस्टम में, मतलब अपनी आइडियोलॉजी को चेंज करना due to lack of economy. ठीक है, तो आज हम लोगों ने पढ़ना है कि इसके क्या रिजल्ट हुए, Shock Therapy के कारण हम लोग को क्या परिणाम भोगने पड़े रशियन इकोनॉमी को, ठीक है, यूएसएसआर की इकोनॉमी को। तो नाइनटीन नाइन्टीज़ में आप लोगों ने देखा कि पीपल जो थे उनको मास कंजप्शन करनी थी, या फिर हम लोग बोल सकते हैं कि उस टाइम पर जो इकोनॉमी थी वहाँ की बहुत ज़्यादा रियोन थी, पूरी तरह से ध्वस्त हो चुकी थी, पूरी तरह से ख़त्म हो चुकी थी और डिज़ास्टर आ चुका था लोगों के ऊपर पूरे इंटायर रीजन में। मतलब जो फिफ्टीन नेशंस थे इंक्लूडिंग रशिया, तो वो सारे लोग जो थे वो बहुत ज़्यादा सफ़र कर रहे थे क्योंकि इकोनॉमी जो थी वो बहुत ज़्यादा वीकन हो चुकी थी। और रशिया जो कि क्या कर रहा था, स्टेट उसकी मतलब, अ, ऑनरशिप जो थी स्टेट कंट्रोल्ड वहाँ पे इंडस्ट्रीज़ थी, ऑलमोस्ट सभी की क्या हो चुकी थी, कोलैप्स हो चुकी थी, जिसके बेसिस पर हम लोग देख सकते हैं कि वहाँ पर बहुत ज़्यादा क्लैशेस जो थे वो देखने को मिले थे। ठीक है, then उसके बाद यहाँ पर बताया गया अबाउट नाइन्टी परसेंट इंडस्ट्रीज़ जो थी उनको क्या कर दिया गया, उनको सेल कर दिया गया, प्राइवेट इंडिविजुअल्स ने ले लिया उनको, प्राइवेट कंपनीज ने उनको हैंड ओवर कर दिया गया उनको, जिससे कि हम लोगों ने देखा रीस्ट्रक्चरिंग किया जाने लगा मार्केट फोर्सेस को, मतलब लोगों के लिए अब डायरेक्ट गवर्नमेंट का जो एक पहले, अ, पॉलिसी थी कि गवर्नमेंट द्वारा ही सारी इंस्टीट्यूशंस जो हैं वो ऑन करे जाएँगे, अब उन्होंने कैपिटलिज्म को अडॉप्ट करना था। That means Shock Therapy से शॉक मैंने आप लोगों को बताया था हर्ट करना और थेरेपी मीन्स क्योर करना किसी चीज़ को। तो अब सोशलिज्म से वो किस में कन्वर्ट हो रहे थे, आइडियोलॉजी, कौन सी आइडियोलॉजी में कन्वर्ट हो रहे थे, वो कैपिटलिज्म में, जिससे उन्होंने मतलब ये जो, अ, उनकी कंट्रोल्ड इकोनॉमी थी, स्टेट कंट्रोल्ड जो रिस्ट्रिक्शंस थी उनको हटा के उन्होंने प्राइवेट ओनरशिप को लगा दिया, जिससे इंडस्ट्रियल पॉलिसीज जो थी वो यूएसए के अकॉर्डिंगली उन्होंने मतलब स्टार्ट कर दी। अब ये जो वर्चुअल, अ, डिसअपियर मतलब वर्चुअल अपीयरेंस जो थी वो कहीं ना कहीं ख़त्म हो गई, अदृश्य हो गई। इंटायर इंडस्ट्रीज जो थी वो पब्लिक इंटरेस्ट में आना शुरू हो गई कि हर एक पर्सन जो है अपनी पर्सनल इंडस्ट्री लगा सकता है, जिससे हम लोग ये बोल सकते हैं largest garage sale in history, सबसे ज़्यादा अगर हम लोग बात करें, सबसे ज़्यादा, अ, जो सेल्स हुई थी उस टाइम पर, सबसे ज़्यादा हम लोग बोल सकते हैं कि, अ, इंडस्ट्रीज़ जो थी उनका शिफ्ट हुआ था from one, uh, ideology to another ideology. ठीक है, और उसके बाद यहाँ पर बहुत ज़्यादा बात करी गई है कि बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन जो थी वो पार्टिसिपेट कर रही थी सेल्स में, बहुत सारे सिटीजन्स जो थे उनने वॉचर्स भी जो थे वो सोल्ड करे थे, और ब्लैक मार्केट कहा गया था कि उसको मनी की कोई ज़रूरत नहीं है, सबसे ज़्यादा ये है कि हम लोग को प्राइवेट ओनरशिप मिल गई है, वही हमारे लिए बड़ा है। और दूसरी चीज़ ये, दूसरा कॉन्सिक्वेंसेस हम लोग को क्या देखने को मिला, रूबल जो कि करेंसी थी रशिया की वो ड्रामेटिकली डिक्लाइन हो रही थी डे बाय डे, मतलब क्या हो रही थी, ड्रॉप आउट हो रही थी, गिर रही थी, जिसकी वजह से महंगाई जो थी वो बढ़ गई थी। लोगों के पास इतनी सेविंग्स नहीं थी कि वो हर एक चीज़ को बाय कर सकें। कलेक्टिव फॉर्म्स जो थे वो डिसइंटीग्रेट हो चुके थे, मतलब जो लोगों ने इकट्ठे फॉर्म्स लगाए हुए थे, इकट्ठे जो इंडस्ट्रीज़ इस्टेब्लिश करी थी वो सारी पैरिश हो चुकी थी। फूड सिक्योरिटी भी अब इतनी ज़्यादा मतलब नहीं रही थी, क्योंकि अब रशिया जो था उसका इम्पोर्ट जो था वो स्टार्ट हो चुका था। जीडीपी जो थी रियल रशिया की वो भी 1919 सॉरी 1999 में क्या हो चुकी थी, बहुत कम हो चुकी थी, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर देखा गया कि जो पुराना स्ट्रक्चर था वो टूट चुका था, पुराना जो एक मतलब स्टेट कंट्रोल्ड ओनरशिप थी वो अब ख़त्म हो चुकी थी, उसकी वजह उसकी बेसिस पर प्राइवेट ओनरशिप जो थी वो इस्टेब्लिश हो चुकी थी। जो पुराने थर्ड पॉइंट में आएगा यहाँ पर जो भी ओल्ड सिस्टम था सोशल वेलफेयर का अब वो पूरी तरह से ख़त्म हो चुका था। जैसा आप लोगों को पता है कि जितनी भी रिस्ट्रिक्शंस लगाई जाती थी स्टेट के द्वारा वो सारी अब यहाँ से गेटेड हो चुकी थी। और गवर्नमेंट जितनी भी सब्सिडीज़ दे चुकी थी सेक्शंस कुछ सेक्शंस को जो कि पॉवर्टी से बाहर निकालने के लिए जो गोर्बाचेव ने डिसीजन लिया था कुछ रिफॉर्म्स करने के लिए, तो अब वो सिर्फ और सिर्फ किसको मतलब प्रॉफिट दे रही थी, मिडिल क्लास को प्रॉफिट दे रही थी, जिससे हम लोग ये बोल सकते हैं कि सिर्फ एक ही सेक्शन को मतलब प्रॉफिट जो था वो अर्न हो रहा था, बाकी वाले जो थे उनको कोई भी प्रॉफिट अर्न नहीं हो रहा था। और यहाँ पर क्या बताया गया कि एक ऐसा माफिया इमर्ज हुआ जो कि कौन सी कंट्रीज़ थी, अब ये वेस्टर्न कंट्रीज़ थी, मतलब यूएसए के अलायंस कंट्रीज़ थी, जिन्होंने जितनी भी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ थी रशियन या फिर हम लोग बोल सकते हैं रशिया के साथ जो इंक्लूडिंग नेशंस थे उनको, उनकी जो जितनी भी इकोनॉमी थी उन सभी को कौन कंट्रोल कर रहा था, यूएसए की जो अलाइज थी, ठीक है। प्राइवेटाइजेशन जो था उसने अलग अलग जगह पे प्राइवेट ओनरशिप वाली इंडस्ट्रीज़ लगाना शुरू कर दिया। पोस्ट सोवियत स्टेट्स जो थी, स्पेशली रशिया जो थी वो टोटली डिवाइड हो चुकी थी, इसके बारे में तो आप लोगों को पता ही है। और जो कि किस में डिवाइड हो चुकी थी, रिच और पुअर्स के बीच में, जो कि पहले एक समान हुआ करते थे सारे। अब इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज़ जो थी वो लोगों के बीच में आना शुरू हो गई, क्योंकि जो मिडिल क्लास थे उनको गोर्बाचेव के द्वारा कुछ मतलब प्रॉफिट्स जो थे वो मिले थे, लेकिन जो बिल्कुल लोअर क्लास थे उनको कोई प्रॉफिट नहीं अर्न हुआ था। सो that's why अब ये जो कैपिटलिज्म जो जब इसको इस्टेब्लिश किया Shock Therapy के थ्रू ट्रांजिशन हुआ, तो बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस जो थे वो लगाए गए और हर एक सेक्शन ऑफ सोसाइटी जो थी उसको मतलब अटेंशन दी जाने लगी, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पे क्या बताया गया, कॉन्स्टिट्यूशंस जो थे इन कंट्रीज़ के उनको जल्दी से बनाया जाने लगा। स्पेशली रशिया ने भी अपना कॉन्स्टिट्यूशन फॉर्म किया जिसमें कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस थे, और जितने और जो प्रेसिडेंट थे उनने एग्जीक्यूट करना शुरू कर दिया, उनके पास जो भी पास थे उनको रेंडर करना शुरू कर दिया। अब इलेक्टेड पार्लियामेंट जो थी वो वीक होना शुरू हो गई, और जो सेंट्रल एशिया था और जितने प्रेसिडेंट थे उनके पास सारी पावर चली गई, जिससे कि वो बहुत ज़्यादा मतलब अ, हम लोग बोल सकते हैं अथॉरिटी का यूज़ करना शुरू कर दिया उन्होंने। जैसे कि एग्जांपल दी गई यहाँ पे प्रेसिडेंट, किसके प्रेसिडेंट की बात करी गई तो तुर्कमेनिस्तान के प्रेसिडेंट की बात करी गई है और उज़्बेकिस्तान के प्रेसिडेंट जिनको अपॉइंट किया गया था फर्स्ट मतलब यहाँ पर खुद की पावर के द्वारा उनको अपॉइंट किया गया था कुछ दस सालों तक के लिए, ठीक है? और नेक्स्ट टेन ईयर्स का जो टाइम पीरियड था उसको एक्सटेंड करा गया था। और यहाँ पे ये बताया गया था कि किसी के पास ये अलाउंस नहीं थी कि वो उन लोगों को अपोज कर सके। ये एक जुडिशल कल्चर था जो कि इंडिपेंडेंट जुडिशरी की मतलब एक एग्जांपल यहाँ पर शो कर रहा है, जिससे हम लोग ये बोल सकते हैं कुछ कंट्रीज़ ऐसी थी जहाँ पर इंडिपेंडेंट ऑफ जुडिशरी जो थी वो बहुत अच्छे से वर्कआउट कर रही थी। अब यहाँ पे देखा गया बहुत सारी इकोनॉमीज़ में से स्पेशली अगर हम लोग रशिया की बात करें तो उसने 2000 में ही रिवाइव कर लिया, क्योंकि रशिया जो था बाकी वाले नेशन से अब भी 1991 के बाद भी थोड़ा पावरफुल ही था, जिससे कि उसने टेन इयर्स के बाद ही इंडिपेंडेंस के बाद ही क्या कर दिया, खुद को रिवाइव कर लिया, मतलब खुद उतना स्टेबल हो चुका था, उसकी इकोनॉमी जो थी वो बढ़ना शुरू हो गई, ठीक है। लेकिन और उसने क्या करना शुरू कर दिया फिर, उसके रिवाइवल के रीज़न क्या क्या थे, उसने अपनी इकोनॉमी को इतने जल्दी रिवाइव कैसे कर लिया, उसने एक्सपोर्ट करना शुरू कर दिया, किस चीज़ का एक्सपोर्ट करना शुरू कर दिया, नेचुरल रिसोर्सेज का एक्सपोर्ट करना शुरू कर दिया, लाइक ऑयल हो गया, नेचुरल गैसेस हो गई, मिनरल्स हो गए, ठीक है। और यहाँ पर क्या बताया गया, कुछ और भी मतलब मेजर ऑयल्स थे जहाँ से ये मतलब कुछ और नेशंस भी थे जिन्होंने क्या करना शुरू कर दिया, ऑयल रिफाइनरीज के थ्रू खुद को अपग्रेड किया, लाइक अज़रबैजान हो गया, कजाकिस्तान हो गया, रशिया हो गया, तुर्कमेनिस्तान हो गया, ठीक है, उज़्बेकिस्तान, ये मेजर ऑयल रिफाइनरीज थी जहाँ पर, ठीक है, गैस प्रोड्यूसर स्टेट्स थी। और कुछ और कंट्रीज़ थी जिन्होंने इनकी वजह से बहुत ज़्यादा मतलब आ, क्या बोल सकते हैं हम लोग, इनकी टेरिटरीज़ में अपनी पाइपलाइंस जो थी वो बिछाई हुई थी, जिसकी वजह से इनको आ, ये पाइपलाइंस का इनको रेंट देना पड़ता था, जिससे बाकी वाले नेशंस जो थे वो भी उनकी इकोनॉमी भी जो थी वो क्या होगी, थोड़ा सा स्टेबल हो गई, ठीक है। फिर उसके बाद हम लोगों ने देखा कि बाकी वाले भी कुछ स्टेट्स जो थी उन्होंने मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट कर दी, जिसकी वजह से उन्होंने दोबारा से।